अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर कुवैत से आ रही है, खबर ये है 99% ऑफ एयरपोर्ट वर्कर आर कुवैतीज। यानी साथियों, कुवैत के director general of civil aviation, जिसे डीजीसीए कहा जाता है, उनके तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जितने लोग एम्प्लॉय काम करते हैं, खास करके दोस्तों बड़े ओहदे पे, उन सभी में लगभग 99% जो है वो कुवैती ही काम करते हैं। सिर्फ 1% ऐसे वर्कर हैं जो कि अलग-अलग कंट्रियों को लोग इसमें शामिल हैं। दोस्तों बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट है, कुवैती एम्प्लॉय जो है ऑपरेशन, वो मेंटेनेंस में, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में, उनमें से मर्द के साथ साथ बहुत सारे उसमें महिलाएं भी काम करती हैं। सबसे बड़ी बात दोस्तों इसमें यह है। और इसमें यह बताया गया कि दोस्तों कुवैत एयरपोर्ट पे जैसे कि ट्रॉली वगैरह का ले जाने का लाने का काम, क्लीनर का काम, साफ सफाई का काम, या फिर ऐसे काम दोस्तों जो छोटे वर्ग के लोग करते हैं, वही काम सिर्फ वहाँ पे बाहर से मंगाए लोगों से वहाँ पे करवाया जाता है। तो साथियों मान के चलिए कि कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे पूरी तरह से दोस्तों कुवैतीजाइजेशन किया जा चुका है। दोस्तों ये काफ़ी सालों से दोस्तों ये मांग की जा रही थी, तब कोरोना पेंडेमिक की वजह से दोस्तों आने के वजह से पूरा का पूरा दोस्तों कुवैतीजाइजेशन किया जा रहा है, यानी कुवैतियों को ही काम पे रखा जा रहा है, बाकी लोगों को निकाला जा रहा है। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो साथियों कुवैत से जो आ रही है साथियों, वो आ रही है कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से। तो कुवैत के कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से साथियों बताया गया है कि 24 बोतल ऑफ लिक्विड कैरेटोम सीज, यानी दोस्तों 24 कैरेटोम जो होता है, यानी शराब की जो बोतलें, उसे जब्त किया गया है। तो वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों फोटो आपको मैं शो कर रहा हूं, इसे आप गिनना चाहें तो गिन भी सकते हैं, लगभग 24 ये बोतल है। तो फिलहाल सभी को दोस्तों जब्त कर लिया गया है। जब्त करने के साथ साथ बताया गया है इसमें से बहुत सारे लोग इसमें शामिल थे। बताया गया दोस्तों कुछ लोग इसमें यूरोपियन कंट्री से शामिल थे और सभी के सभी दोस्तों जो है वो काफ़ी दिनों से ड्रगिंग का काम यानी ड्रग स्मगलिंग का काम ये कर रहे थे। फिलहाल सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है, जो भी लोग इसमें शामिल थे और जो भी चीज़ें इसमें शामिल थी उसे जब्त कर लिया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही, young Kuwaiti stab his Pakistani mother to death. साथियों खबर ये आ रही है कि एक कुवैती जो है, एक कुवैती जो है वो एक अपने माँ को ही दोस्तों वो हत्या किया है। और दोस्तों हत्या, हत्या दोस्तों करने के बाद साथियों वो खुद अपने आप को इंजर्ड कर लिया गया। और दोस्तों इंजर्ड करने के बाद, इन, इंजर्ड करने के बाद दोस्तों बताया ये गया है कि वो पाकिस्तानी एक उसके साथ काम करता था, जो कि दोस्तों उसके भी उस, उसको भी कुछ नुकसान वगैरह हुआ है। और ये घटना घटी दोस्तों उम्मा अल हैमान एरिया की ये घटना है, एक फैमिली रेसिडेंस एरिया है, वहीं की दोस्तों ये फ़िलहाल घटना है। अब दोस्तों लोग ऐसे ऐसे भी काम कर रहे हैं कि एक कुवैती जो है वो अपने माँ को ही दोस्तों मारने की कोशिश कर रही है, छुरी से मार रही है, इंजर्ट कर रही है। ये कंप्लेन दोस्तों लिखाया गया।
अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है from jail to fine in fraud cases. साथियों कोर्ट कंसेशन के तरफ से बताया गया है कि लगभग लगभग दोस्तों इक्कीस हजार कुवैती दिनार का जो जो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री कंपनी होता है उस पर दोस्तों जुर्माना लगाया गया है और लगभग तीन हजार केडी के जी केडी का दोस्तों जुर्माना लगाया गया है। तो दोस्तों ये सिविल कोर्ट के तरफ से फैसला सुनाया गया। अगली जो अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है इंटेंशन कोलाइजन विथ व्हीकल। साथियों मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर तरफ से यह बताया गया है कि दो गाड़ियों के बीच में दोस्तों कोलाइज जबरदस्त तरीके से कोलाइजन हुआ। कोलाइजन का मतलब होता है गाड़ियों के बीच में टक्कर होना, जिसके बाद दोस्तों काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। खबर दोस्तों मरने की वजह से तो नहीं आ रही है, तो पर दोनों गाड़ियों के बीच में टक्कर हुआ है। वीडियो में दोस्तों फोटो भी आप देख सकते हैं। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।